और अब बात करते हैं एयोध्या की जहां करीब सात माह से अपने हक की लड़ाई लड़ रहे थाना रुदावली छेत्र के अमानी गंज ब्लोक के ग्राम गौहनिया बरेटा जिला आयोध्या थकार कर गुरुवार को सदर तहसील के ठीकोन या पार्ग में आयोजित महापंचा में भी आब बीती सुनाई जिसे लेकर भाकियों प्रदेश ने तित्र में भी उसकी लड़ाई लड़ने को लेकर हूंगार भरी परन्तु पीडित किसान नेता रुदोली पुलिस की कारिसली पर सवालिया निसान लगाते हुए अपनी जिद पर अणा रहा यहां तक कि मुचना ततकाल अपने अधिकारियों को दी मौके पत्मूच अधिकारियों ने किसी तरह पीडित किसान नेता को आस्वस्त किया तब जाकर उन्हें राहत मिली दरसल मामला बर्तमान महिला ब्लॉग प्रमुख सिल्पी सिंग के परिवार से जुड़ा होना बताया गया है पिडित किसान का गयना है कि ब्लॉग प्रमुख के पती सर्वजी सिंग के खिलाब कोटे की दुकान को लेकर पिडित ने कई बार अधिकारियों से इसकी सिकायत की थी जिसे लेकर आरोपी अपने कुसाथियों के साथ मिलकर किसान नेता फूल चंद को ले जाकर उसकी जम कर पिटाई ही नहीं किया बलकि उसे अधमरा कर जान से भाग खड़ी हुए जिसके विरुद पिडित किसान नेता ने रुदौली थाना में तहरीर दे कर न्याय की अपील किया था परंतु थाना पुलिस में उसकी रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई जिसके बाद उसने स्पी ग अभी तक गिरफ्तार नहीं किया है जिसे लेकर किसान को ऐसा करना पड़ रहा है वहीं किसान नेता के स्कृत से जिला पुलिस के पसी ने छुड़ा दिये अनर्फानन में महापंचायत के संपन होने के बाद भी जब पिडित वहां से नहीं गया तो पुलिस ने उसके साथ म अब गुंडे करें जद्द कावाद काम करा रहा है उन लूट रहे है जमुन लूट रहे पसा लूट रहे है उनका हम रोक रहे थे ओम मार के फेक दे जा था पूरा मामला का रहे है पल्द परदेन रुक रहे हैं समय ने पर रहे हम ब समय द बनिवाई फर उसके बाद पकाडलिये हमका बुलाई काहा मुरगा बने चली काली मर्ज मार के फेक दे लेगा शतनपुर बढ़ा दे बारिक मान हमार कोई रंजी से नहीं रहे हम काप्तान किया कोटवालरूर दुल पुरा मामले तो घर से तो बला के लेगे राज सिंग वो बोले कि चलो मुर्गा मश्री बनिये खाया हूँ फिर यहां से जबार दफ्ती गारी बैठाए ए बोले कि हमारी बढ़ी समनी भया जाएंगे लगी अब लेक्त हमारे साथ कुछ नहीं होगा आपस कदे में फिर वापस आु नहीं आई तिस लिए ले गए थे तैंगे यहां तेंगे जबाद दफ्ती गारी पर बैठाएं नहीं बाइथा गिने पाचे बीचे मिनका बाइथा है, तो हैं कि चलो हमारे घर पे मसरी बनी है, मुर्गा बना चलो खाया हूँ.